Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट हो जाएगा, जो कि आपका थर्ड क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका क्या हो गया, थर्ड है, ठीक है। इससे पहले हमने फर्स्ट एंड सेकंड जो कि आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है, उनको हमने डिस्कस कर लिया। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड, जो कि आपका थर्ड क्वेश्चन है, ठीक है, बॉटनी, बॉटनी का, ठीक है, किसका है आपका, बॉटनी का। और हम बात कर रहे हैं Bsc आपका सेकंड सेमेस्टर की, ठीक है, Bsc 2nd semester की। इससे पहले अगर आपने नहीं देखे हैं क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किया है फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन को, ठीक है, वो जो कि आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, तो पहले आपने उनको देख लेना है, उसके बाद आपने इनको देख लेना है, ठीक है। तो इसमें आज हम बात करेंगे, क्या पूछ रहा है कि साइकस क्या है आपका, साइकस है की पत्ती की आकार की, ठीक है, मार्फोलॉजी एंड आंतरिक संरचना का वर्णन कीजिए। क्या करना है, जो आपकी सा-, साइकस की पत्ती का क्या करना है, उसकी आकार की बताना है, और क्या करना है, उसकी आंतरिक संरचना का वर्णन करना है, ठीक है। या और नामांकित चित्र की सहायता से साइकस की लीफलेट, लीफलेट मतलब पत्रिका या पत्ती, ठीक है, की पत्ती की आंतरिक संरचना का वर्णन करना है, ठीक है। यानी कि आपको ना एक चित्र बनाना है जिसके सभी पार्ट्स के नाम लिखना है, ठीक है, नामांकित चित्र, ऐसा चित्र जिसके सभी पार्ट्स के आपको नाम लिखना है, वही क्या हो जाता है आपका नामांकित चित्र हो जाता है, ठीक है, सभी पार्ट्स के नाम, तो क्या हो जाएगा वो एक नामांकित चित्र हो जाएगा, ठीक है। With the help of the label diagram describe the anatomy of Cycas leaflet. तो साइकस के पत्ती की आंतरिक संरचना और उसकी आकार की आपको बतानी है। इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछेगा, तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। या अभी और लिखा है, या करके पूछ सकता है कि साइकस की पत्ती की खड़ी काट, क्या खड़ी काट का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए, इतना भी आपसे पूछ सकता है, ठीक। केवल क्या करना है, साइकस की पत्ती की खड़ी काट का स्वच्छ नामांकित चित्र। खड़ी काट मीन्स साइकस की पत्ती, मान लो ये क्या है आपकी, मान लिया हमने ये क्या है हमारी एक पत्ती है, ठीक है, इसको ऊपर से काटना है, किधर से काटना है, मान लो ये पेन है, ठीक है, इसको अगर आप ऊपर से काटोगे तो ये आपकी कहलाएगी खड़ी काट, ठीक है, इधर से काटोगे तो ये आपकी पड़ी काट कहलाएगी। तो ऊपर से काटना है, ऊपर से काटने पर, ठीक है, ऊपर से यहाँ से मान लो हमने काट दिया तो हमको कुछ इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है, ऐसे। तो इसके बारे में हमने पढ़ना है कि इसमें क्या-क्या जो है प्रेजेंट रहता है, क्या-क्या पाया जाता है, वो सभी हमें इसमें पढ़ना है, ठीक है। आंसर करते हैं कि साइकस की पत्ती की आकार की, ठीक है, यानी कि मॉर्फोलॉजी ऑफ।
साइकस लीफलेट या साइकस लीफ आकार की, की बात करेंगे तो कह रहा है साइकस में दो प्रकार की पत्तियां पाई जाती हैं आपकी। कौन कौन सी पाई जाती हैं? फोलिएज और शल्क पत्र, ठीक है। क्या पाई जाती हैं? फोलिएज जो शब्द है वो आपका पत्ती के लिए यूज होता है। किसके लिए? आपका पत्तियों के लिए यूज होता है, ठीक है। शल्क पत्र की अगर हम बात करें तो ये आपके छोटे छोटे स्केल्स बने होते हैं, ठीक है। इस तरह के आपके छोटे छोटे स्केल्स जो है बने होते हैं, ठीक है। इनको कहते हैं शल्क पत्र, ठीक है। एक दूसरे से अल्टरनेटिंग करती हुई तने पर स्पायरली विन्यसित होती हैं। कैसी होती हैं? एक दूसरे से अल्टरनेटिंग, मतलब कि आपका पहले एक पत्ती आ जाएगी, ठीक है, उसके बाद आपकी दूसरी पत्ती आ जाएगी, उसके बाद थर्ड एंड then अगली और अगली, अल्टरनेट क्रम में लगी रहती है, एक एक के बाद एक, ठीक है। स्पायरली जो है विन्यसित रहती हैं। कैसी रहती है? स्पायरली विन्यत विन्यसित रहती है, यानी कि जो इनका विन्यास होता है वो कैसा होता है आपका? स्पायरली होता है या सर्पिल होता है। कैसा होता है? स्पायरली या सर्पिल, ओ सॉरी सर्पिल, ठीक है। यानी कि ये तना है आपका, तो ये कुछ इस तरह से जो है आपका सर्पिल टाइप जो है राउंड में चलता रहता है। कह रहा फोलिएज पत्तियां मजबूत होती हैं, लंबी एवं कैसी होती हैं आपकी? यूनिपेनिटियल, ठीक है, यूनिपिनेटली कंपाउंड होती हैं। कैसी होती हैं? यूनिपिनेटली कंपाउंड होती हैं, जिन पर अनेक लीफलेट पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? अनेक लीफलेट या आपके पत्रक जो है पाए जाते हैं, ठीक है। लीफलेट लंबी एक संकरी आकृति के होते हैं। जो आपके लीफलेट होते हैं या पत्रक होते हैं वो कैसे होते हैं आपके? लंबी एवं संकरी आकृति के, ठीक है। कैसे होंगे लीफलेट जो है आपके? कैसे होंगे? लंबे इस तरह के, और जो है संकरी आकृति के होंगे, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह के लीफलेट होते हैं आपके, और कैसे होंगे होंगे आकृति कैसी होगी उनकी? संकरी होगी। तथा नीचे की ओर लीफलेट के मार्जिन अंदर की ओर मुड़े होते हैं। नीचे की ओर जो लीफलेट के मार्जिन होते हैं वो क्या होते हैं भाई? अंदर की ओर जो है कुछ इस तरह से मुड़े रहते हैं, ठीक है। प्रत्येक पत्ती में एक एक रैशिस होता है, ठीक है। क्या होता है? प्रत्येक पत्ती में आपका एक रैशिस या पुष्प क्रम कहते हैं इसको। रैशिस को क्या कहते हैं? पुष्प क्रम, ठीक है। तो ये पुष्प क्रम जो है कह रहा है प्रत्येक पत्ती में पाया जाता है। शिशु पत्तियां, ठीक है, शिशु पत्तियां आपकी सर्सिनेट वर्नेशन प्रदर्शित करती हैं। क्या करती हैं? सर्सिनेट वर्नेशन, यानी कि इनमें क्या पाया जाता है? विन्यास इनका कैसा होता है? कुंडलित विन्यास प्रदर्शित करती हैं। कैसा? कुंडलित विन्यास जो है ये प्रदर्शित करती हैं, ठीक है, या कुंडलित विन्यसित होती हैं। कैसी होती हैं आपकी? सिरसिनेट वर्सिनेशन, ठीक है। तो ये क्या होता है आपका, ये कुंडलित विन्यास को जो है प्रदर्शित करती हैं। कौन सी आपकी? शिशु पत्तियां। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कह रहा है, अभी हमने देखा था आकारिक, अब हम बात करेंगे आंतरिक संरचना की, ठीक है। आंतरिक संरचना या इंटरनल स्ट्रक्चर की बात करें तो कह रहा है साइकस की लीफलेट की खड़ी काट में निम्नलिखित संरचनाएं दिखाई देती हैं। जब साइकस की पत्ती को अगर आप काटोगे, लीफ को अगर आप काटोगे तो निम्नलिखित संरचनाएं दिखाई देंगी। वो कौन कौन सी? सबसे पहले आपको क्या दिखाई देगा? एपिडर्मिस, जो कि आपकी सबसे बाहरी परत होती है, ठीक है। बाहर वाली मांसल परत को कहते हैं एपिडर्मिस। कह रहा है यह अपर एपिडर्मिस एवं लोअर एपिडर्मिस में विभेदित रहती है, ठीक है। एक ऊपर रहेगी और एक कहाँ रहेगी आपके नीचे, ठीक है। तो दो भागों में ये बटी रहेगी। लीफलेट की ऊपरी सतह पर सिंगल लेयर पैरेन्काइमेटस सेल की बनी क्या होती है? अपर एपिडर्मिस होती है, ठीक है। ऊपरी सतह पर क्या होता है? सिंगल लेयर पैरेन्काइमेटस सेल की, किसकी? पैरेन्काइमेटस सेल की बनी हो, हो, एक जो है लेयर रहती है। तो पैरेन्काइमेटस सेल ऐसी सेल होती है जिनमें आपका क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, क्लोरो क्लोरोप्लास्ट क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। और ये जो है आपकी प्रकाश प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस में भाग लेती हैं लेती हैं, ठीक है। फोटोसिंथेसिस में भाग लेती हैं, ठीक है। तो ये होती हैं आपकी पैरेन्काइमेटस सेल्स जिनमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और जो आपका प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस में भाग लेती हैं, की बनी अपर एपिडर्मिस होती है, ठीक है। तो ये कैसी होती है भाई? पैरेन्काइमेटस सेल की बनी हुई एक आपकी एपिडर्मिस होती है। इस पर मोटा क्यूटिकल क्या होता है? इस पर एक मोटा क्यूटिकल पाया जाता है, ठीक है। क्या पाया जाता है? एक मोटा जो है क्यूटिकल पाया जाता है, जिसे हम <clears throat> जो कि आपका क्या होता है, छल्ली टाइप होता है, ठीक है। कैसा होता है आपका? छल्ली या छल्ले टाइप होता है जो आपका पाया जाता है। कह रहा है लोअर एपिडर्मिस। अब अगर नीचे वाली एपिडर्मिस की बात करें तो एक ऐसा होता है आपका डिसकंटिन्यूअस। कैसा होता है? डिसकंटिन्यूअस होता है, मतलब ये जो है ये पूरी तरह से कंटिन्यूअस में नहीं होगा, ठीक है। कैसा होगा? डिसकंटिन्यूअस होता है। इस प्रकार सकिन, ठीक है, सनकिन स्टोमेटा पाए जाते हैं। इस पर क्या होता है आपका? सनकिन स्टोमेटा। स्टोमेटा आपके छोटे छोटे रंध्र होते हैं। क्या होते हैं आपके? छोटे छोटे रंध्र होते हैं, ठीक है, सॉरी रंध्र।
छोटे छोटे क्या होते हैं, रंध्र होते हैं, जिन्हें या पोर्स कह सकते हैं, जो कि आपके दिन के समय ओपन हो जाते हैं, जिनसे आपका जो है गैसेस एक्सचेंज होता रहता है। सेकंड अगर हम बात करें, दूसरा भाग क्या मिलेगा आपको पत्ती में, तो ये मिलेगा आपको हाइपोडर्मिस। क्या मिलेगा आपको? हाइपोडर्मिस। ये क्या होता है भी, एपिडर्मिस से अंदर वाली लेयर होती है, ठीक है। क्या होता है आपका एपिडर्मिस से, ये आपका एपिडर्मिस है, उसके अंदर वाली लेयर को हाइपोडर्मिस कहते हैं। तो कह रहे हैं एपिडर्मिस के नीचे स्क्लेरेनकाइमेटस सेल्स का एक स्तर पाया जाता है जो हाइपोडर्मिस कहलाता है। किसके नीचे? आपका एपिडर्मिस के नीचे। और कैसा होगा आपका? स्क्लेरेनकाइमेटस, ठीक है, कैसा होगा? स्क्लेरेनकाइमेटस, या हम कह सकते हैं कि दृढ़ोतक सेल। कैसे हो सक होते हैं आपके? दृढ़ोतक कोशिकाएं, कोशिकाएं, दृढ़ोतक कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, या उनका एक स्तर होता है, उसी को हम क्या कहते हैं? हाइपोडर्मिस कहते हैं। क्या कहते हैं? हाइपोडर्मिस कहते हैं, जो कि आपका एपिडर्मिस के नीचे वाला भाग होता है, ठीक है। तो ये है आपकी लीफ लेट, लीफलेट की जो है संरचना। क्या है? लीफलेट की संरचना है। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, सबसे पहले हमने इस लीफलेट को, ठीक है, जो कि आपकी एक लीफ थी, उसको हमने क्या कर लिया है, खड़ी काट लिया है, ठीक है। क्या कर लिया? खड़ा जो है उसको काट लिया है, ठीक है। मान लो ये क्या है आपकी एक लीफ है। क्या है आपकी एक, यह जो है आपकी एक लीफ है, ठीक है। तो इसको हमने यहाँ से ऐसे करके काट लिया और इसको ऐसे अपने सामने करके रख लिया, ठीक है, ऐसे करके रख लिया है। अब इसके सभी जो है पार्ट्स का अध्ययन करेंगे। ये कुछ इस तरह से आपकी कटी हुई है, ठीक है, और आपके सामने जो है रखी हुई है, ठीक है। तो इसमें अगर हम सबसे पहले बात करें तो सबसे ऊपर वाली जो आपको लेयर दिखाई दे रही है, ये आपके क्या होते हैं, क्यू, क्यूटिकल होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं? क्यूटिकल होते हैं। ये आपकी ये छल्ली टाइप संरचनाएं होती हैं, ठीक है। कैसी होती हैं आपकी? छल्ली टाइप संरचनाएं होती हैं। इसके अंदर ये जो आपकी लेयर होती है, पहली लेयर, इसी लेयर को हम कहते हैं एपिडर्मिस, ठीक है। सबसे ऊपरी लेयर क्या कहलाती है आपकी? एपिडर्मिस कहलाती है। उसके अंदर वाली ये दूसरी लेयर, ठीक है, क्या है ये आपकी सेकंड लेयर है, इसी को हम कहते हैं हाइपोडर्मिस। क्या कहते हैं? हाइपोडर्मिस। थोड़े और अगर आप अंदर बढ़ेंगे तो ये कैसा होता है आपका, ये आपका होता है पैलिसेड। क्या होता है आपका? पैलिसेड, जो कि आपका मांसल भाग होता है, ठीक है। क्या होता है आपका? पैलिसेड। ये आपकी एक खंभों की तरह एक पंक्ति होती है। किसकी तरह होती है? एक खंभों की तरह एक आपकी ये पंक्ति होती है, ठीक है, खंभों की तरह पंक्ति, ठीक है। कैसी होती है आपकी? इस तरह जो है खंभों की तरह एक आपकी जो है पंक्ति होती है, उसी को हम क्या कहते हैं? पैलिसेड कहते हैं, ठीक है। इसमें पाई जाएगी वो पंक्ति आपकी। नीचे आपको कुछ इस तरह की जो संरचनाएं मिलेंगी, इन्हीं को हम कहते हैं स्टोमेटा। क्या कहते हैं? स्टोमेटा, जो आपके ओपन ओपन होते हैं। कैसे होते हैं?
ओपनिंग एंड क्लोजिंग का काम करते हैं, ठीक है, ओपनिंग एंड क्लोजिंग का काम करते हैं। और इन्हीं के बीच में जो स्पेस पाया जाता है, ठीक है, इन्हीं के थ्रू क्या होता है आपका गैसेस एक्सचेंज होता है। इसकी अगर हम बात करें जो कि आपका मिडिल भाग में पाया जाता है, ये होता है आपका वैस्कुलर बंडल। क्या होता है आपका वैस्कुलर बंडल, या आपका सही आ, क्या कहते हैं उसको, संवहनी ऊतक कहते हैं, संवहनी, संवहनी ऊतक, संवहनी बंडल या संवहनी ऊतक। ये आपके दो तरह के होते हैं, एक तो इसमें होता है आपका जाइलम और एक होता है आपका फ्लोएम, ठीक है। जाइलम और फ्लोएम ये दोनों आपके क्या कहलाते हैं, वैस्कुलर बंडल या संवहनी ऊतक कहलाते हैं। सबसे नीचे वाली लेयर, ठीक है, ये जो लेयर है आपकी इसे कहते हैं लोअर एपिडर्मिस। क्या ऊपर वाला था आपका अपर एपिडर्मिस, नीचे वाला क्या हो जाएगा आपका ये भाग लोअर एपिडर्मिस का हो जाएगा, ठीक है। ये जो भाग आपका खाली पड़ा है, ठीक है, इस भाग को कहते हैं पेरेनकाइमा। क्या है ये आपका पेरेनकाइमा है, ठीक है, जिसमें आपका क्या पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और यहीं पर जो है आपका फोटोसिंथेसिस की क्रिया जो है देखने को मिलती है, ठीक। इसके बाद यहाँ पर अगर हम इस साइड की बात करें तो ये आपका क्या होता है, स्पंजी टिश्यू होता है। क्या होता है आपका स्पंजी टिश्यू। स्पंजी मतलब आपका कैसा होगा, ये भाग जो है आपका फूला हुआ होगा, ठीक है, कैसा होगा भाग आपका फूला हुआ होगा, ठीक है, ऑब्जर्व करके ये फूल जाता है। और ये आपका क्या होता है, एक होता है आपका ट्रांसफ्यूजन टिश्यू। क्या होता है, एक आपका, एक आपका होता है स्पंजी टिश्यू, दूसरा कैसा होता है आपका ट्रांसफ्यूजन टिश्यू, ठीक है। तो यहाँ पर दो तरह के जो है टिश्यू आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। ट्रांसफ्यूजन टिश्यू की अगर हम बात करें तो ये क्या करते हैं, इनका काम होता है संचारित ऊतक। क्या होते हैं ये ट्रांसफ्यूजन ऊतक, जो कि आपके संचारित ऊतक होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से सभी भाग को हमने नोट कर लिया है, सभी भाग हमने देख लिए हैं, कहाँ पर आपका कौन सा पार्ट्स होता है, क्या नाम होता है, ये आपने लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट ये था आपका ए भाग। अब क्या करना है, जो आपका बी पार्ट है, ठीक है, यहाँ से आपका क्या है बी पार्ट, ये आपका कौन सा भाग है, इसमें क्या करा है, जो आपका ए पार्ट था, ठीक है, यहाँ से हमने कोई इसका एक सेगमेंट या इसका एक कोई खंड ले लिया, क्या ले लिया, यहाँ से हमने थोड़ा सा भाग काट कर अब उसे उसके थोड़े से भाग के बारे में हमने यहाँ पर अध्ययन करना है, ठीक है। ये हमने एक छोटा सा यहाँ से कोई पीस निकाला है इस तरह से, उसको हमने रख लिया है। अब हमें इसको बहुत ज़्यादा डिटेल में जो है स्टडी करने पर क्या क्या इसमें आपको दिखाई देता है, ठीक है, वो यहाँ पर बताया गया है। तो सबसे जो है बाहरी सेल ऊपर, जो सबसे ऊपर क्या पाया जाता है आपका क्यूटिकल्स पाए जाते हैं, जो कि उसमें देखा था। लेयर आपकी जो पहली लेयर होती है ये वाली, ये आपकी क्या होती है भाई, एपिडर्मिस होती है, ठीक है। क्या होती है आपकी एपिडर्मिस होती है। उसके अंदर, उसके अंदर जो आपने देखा था कि हाइपोडर्मिस, क्या था, हाइपोडर्मिस था, वो आपकी कुछ इस तरह की संरचनाएं पाई जाती है, ठीक है। इस तरह की संरचनाएं क्या कहलाती हैं आपकी हाइपोडर्मिस, ठीक है। तो ये संरचनाएं आपकी क्या हो जाती हैं हाइपोडर्मिस, ठीक है, कुछ इस तरह की, इनमें कुछ इस तरह का जो है सैक भरा रहता है, तो ये आपकी क्या हो जाएंगे हाइपोडर्मिस।
उसके नीचे हमने देखा था पैलिसेड, क्या देखा था? पैलिसेड देखा था, ठीक है, जो कि आपके खंभों के आकार की संरचनाएं होती हैं कुछ इस तरह की, ठीक है। ये संरचनाएं आपकी इस तरह की होती हैं पैलिसेड वाली, ठीक। तो ये क्या हो गया आपका पैलिसेड हो गया। थोड़ा नीचे और बढ़ोगे तो क्या मिलेगा आपको? ट्रांसफ्यूजन टिश्यू। क्या मिलेगा आपको यहाँ पर? ये टिश्यू हो जाएगा आपका ट्रांसफ्यूजन जो है टिश्यू या संचारित टिश्यू। कैसा हो जाएगा? संचारित ऊतक। तो ये आपका क्या है? ट्रांसफ्यूजन टिश्यू। ये आपकी कुछ इस तरह की संरचनाएं जो है इसमें देखने को मिलती है, ठीक है। इस तरह की संरचनाएं ये आपको किसमें मिलती है देखने को? ये मिलती है आपकी ट्रांसफ्यूजन टिश्यू में, ठीक है। किसमें? ट्रांसफ्यूजन टिश्यू में हो जाएगा। थोड़ा और आगे बढ़ोगे तो नेक्स्ट क्या होता है ट्रांसफ्यूजन टिश्यू के बाद? ये कुछ इस तरह की संरचना है, ठीक है। ऐसी संरचनाएं आपकी क्या कहलाती हैं? इन्हें कहते हैं स्पंजी टिश्यू। क्या कहते हैं? स्पंजी टिश्यू कहते हैं, ठीक है। तो उसके बाद सबसे नीची लेयर के थोड़ा ऊपर इस तरह की संरचना है, ठीक है। तो ये क्या होते हैं आपके? स्टोमेटा होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं आपके? कुछ इस तरह से जो है आपके स्टोमेटा पाए जाते हैं, ठीक है। इस तरह से क्या होंगे आपके यहाँ पर? ये स्टोमेटा होंगे। उसके बाद अगर हम बात करें इसके अंदर, जब अंदर आप चलते हैं तो क्या पाया जाता है इसमें? एक ट्रैकिड्स सेल्स पाई जाती हैं। क्या पाई जाती है? ट्रैकिड्स सेल्स पाई जाती हैं, जो कि आपको यहाँ पर इस तरह की जो संरचनाएं देखने को मिल रही हैं, ठीक है। इन्हीं को कहते हैं ट्रैकिड्स सेल, ठीक है, जो कि आप इसके चारों ओर बनी हुई हैं। इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आपका? कैल्शियम ऑक्सलेट। क्या हो जाएगा आपका? कैल्शियम ऑक्सलेट क्रिस्टल। क्या है ये? कैल्शियम ऑक्सलेट का एक क्रिस्टल है यहाँ पर, ठीक है। कैसा है? इस तरह की संरचनाएं क्या होंगी आपकी? कैल्शियम ऑक्सलेट के क्रिस्टल। और वहीं पर क्या होगा आपका? फ्लोएम होगा। क्या होगा आपका? फ्लोएम होगा, ठीक है, कैल्शियम ऑक्सलेट। और साथ ही साथ यहाँ पर इस तरह की संरचनाएं क्या है आपकी? फ्लोएम कहलाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्या दिखाना है? क्रश्ड फ्लोएम। कैसा फ्लोएम है लेकिन कैसा आपका? क्रश्ड है, ठीक है। क्रश्ड की फॉर्म में यहाँ पर जो है फ्लोएम आपका भरा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नीचे आपका आ जाएगा लोअर एपिडर्मिस। ये जो संरचना आपकी है ये क्या हो जाएगी? लोअर एपिडर्मिस हो जाएगी, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका? Lower epidermis. Centre में आपका क्या पाया जाएगा? सेंट्रीफ्यूगल जाइलम। क्या हो जाएगा? जाइलम आपका दो तरह का रहता है, एक आपका होता है सेंट्रीफ्यूगल जाइलम, दूसरा कैसा होता है? सेंट्रीपीटल, ठीक है। तो ये कैसा है आपका? सेंट्रीफ्यूगल, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल जाइलम है, ठीक है। सेंट्रीफ्यूगल मतलब कि आपका केंद्र से बाहर की ओर, क्या होता है? केंद्र से बाहर की ओर, ठीक है। तो वो होता है आपका सेंट्रीफ्यूगल, ठीक है। क्या होता है? सेंट्रीफ्यूगल। तो ये जो है आपका सेंटर यहाँ पर है, थोड़ा बाहर है आपका जाइलम, इसलिए कहलाएगा सेंट्रीफ्यूगल, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा? प्रोटोजाइलम। क्या है आपका? प्रोटोजाइलम, जो कि आपका सेंट्रीफ्यूगल जाइलम के पास है, ठीक है। उसके बाद ये जो आपकी संरचना है इस तरह की दिखाई दे रही है, ठीक है।
अंडाकार संरचना है, तो ये आपकी हो जाएंगी पैरेन्काइमा। क्या हो जाएंगी आपकी? पैरेन्काइमा या पैरेन्काइमेटस सेल्स हो जाएंगी, ठीक है। तो पैरेन्काइमा इसमें पाया जाता है, इसीलिए इनको पैरेन्काइमेटस सेल्स भी कह देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये आपका बी संरचना जो है पूरी हो जाएगी, जो कि हमने लीफलेट का एक भाग लिया था जिसके बारे में डिटेल से जाना था। ठीक, नेक्स्ट जो सी है आपका, ठीक है, क्या है C, vertical structure of portion of the wing of leaflet. तो इसमें आपको बस वही है जो अभी ऊपर पढ़ा था। ऊपर क्या हो जाएगा? क्यूटिकल, नीचे वाली ये लेयर क्या हो जाएगी आपकी? अपर एपिडर्मिस। उसके जब आप थोड़ा नीचे पढ़ोगे तो क्या मिलेगा आपका? पैलिसेड मिलता है, जो खंभों की तरह संरचनाएं होती हैं। उसके नीचे हमने इस तरह की संरचनाएं देखी थी, इन्हें क्या कह रहे थे हम? ट्रांसफ्यूजन टिश्यू कह रहे थे। क्या कह रहे थे इनको? ट्रांसफ्यूजन टिश्यू कह रहे थे। उसके बाद क्या था? स्पंज था। क्या था? स्पंज, ठीक है। ये फूली फूली संरचना है जो कि आपकी स्पंज टिश्यू कहलाती है। क्या कहलाती है? स्पंजी टिश्यू कहलाती है। और नीचे हमने क्या देखा था? नीचे आपने देखा था कि लोअर एपिडर्मिस, क्या था आपका? लोअर एपिडर्मिस। और दोबारा से आपका नीचे सिरा पे फिर मिल जाएगा आपको क्या? क्यूटिकल देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये क्या आपकी, ये भी पत्ती की संरचना है। तो इस तरह से जो है इसका स्ट्रक्चर या संरचना कंप्लीट होता है, ठीक है। अब इसमें थोड़ा और रह गया, बस वो आपने पढ़ लेना है, उसके बाद में जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, साइकस की सेल वाला। तो थर्ड, तीसरा है आपका मीजोफिल टिश्यू। अब आपका थर्ड पार्ट क्या होता है इसमें? मीजोफिल टिश्यू होता है, ठीक है। मीजोफिल टिश्यू जिसे पर्ण मध्योतक कहते हैं। क्या कहते हैं? पर्ण मध्योतक, यानी कि पत्ती के बीच में पाए जाने वाले ऊतक आपके क्या कहलाते हैं? मीजोफिल कहलाते हैं। ये आपके पत्ती के या लीफलेट के बीच में पाए जाते हैं, ठीक है। कह रहा है हाइपोडर्मिस के बाद वेल डेवलप्ड मीजोफिल, ठीक है, क्या होता है? वेल डेवलप्ड यानी कि विकसित, कैसा होगा आपका? विकसित मीजोफिल जो है पाया जाता है, ठीक है। किसके बाद मिलेगा ये आपको? हाइपोडर्मिस के बाद में क्या पाया जाता है आपका? मीजोफिल पाया जाता है, जो आपका पैलिसेड, क्या होता है? पैलिसेड आपकी खंभे के समान संरचनाएं होती है, जो अपने ऐसे ऐसी देखी थी, ठीक है। एवं स्पंजी पैरेन्काइमा में विभेदित रहता है। किसमें बटा रहता है? पैलिसेड और स्पंजी पैरेन्काइमा, ये दोनों मिलकर क्या बनाते हैं आपके? मीजोफिल टिश्यू बनाते हैं, ठीक है। कह रहा है पैलिसेड की कोशिकाएं लंबी होती हैं, ठीक है। पैलिसेड की कोशिकाएं लंबी होती हैं, जो कि खंभे के समान होती हैं, खंभे की आकृति के समान होती हैं। इनमें आपका क्लोरोप्लास्ट होता है। क्या होता है इनमें? क्लोरोप्लास्ट होता है। ये सेल्स फोटोसिंथेसिस में भाग लेती हैं। किसमें? फोटोसिंथेसिस में ये सेल्स जो है आपकी भाग लेती हैं। कह रहा है पैलिसेड लेयर के नीचे स्पंजी पैरेन्काइमा की लूजली अरेंज्ड सेल। पैलिसेड से जब आप नीचे देखोगे तो क्या मिलेगा आपको? स्पंजली, स्पंजी पैरेन्काइमा मिलेगा, जो कि इसकी कोशिकाएं कैसी होती है? लूजली अरेंज्ड, यानी कि थोड़ा दूर दूर जो है पाई जाती है, ठीक है। दूर दूर होने के कारण इनमें क्या होगा? कुछ रिक्त स्थान भी पाया जाता है।
लोअर एपिडर्मिस की ओर होती हैं। इनके बीच इंटरसेलुलर स्पेस पाया जाता है। क्या पाया जाता है? अंतराकोशीय स्थान पाया जाता है। और ये गैसेस एक्सचेंज में सहायक होती है, यानी कि गैस का जो है आदान प्रदान यहाँ से होता है। क्या होता है? गैस का आदान और प्रदान जो है यहाँ से होता है, ठीक है। इंट्रासेलुलर स्पेस से, अंतराकाशीय रिक्त स्थान से जो है इनमें आदान प्रदान होता है गैसों का। नेक्स्ट फोर्थ आपका क्या होता है? ट्रांसफ्यूजन टिश्यू। क्या होगा आपका? ट्रांसफ्यूजन या संचारित ऊतक। क्या होता है आपका? संचारित ऊतक, ठीक है। तो संचारित ऊतक की अगर हम बात करें तो कह रहा है लीफ की मिडरिब या वैस्कुलर टिश्यू के दोनों ओर, ठीक है, लीफ की मिडरिब यानी कि सेंटर की बात कर रहा है, तो वैस्कुलर टिश्यू या आपका मिडरिब हो गया, या क्या हो गया आपका वैस्कुलर टिश्यू के दोनों ओर पैलिसेड एवं स्पंजी पैरेन्काइमा के बीच लंबी कोशिकाओं का बना हुआ ट्रांसफ्यूजन टिश्यू पाया जाता है। किनके दोनों ओर आपका वैस्कुलर टिश्यू जो आपके जाइलम और फ्लोएम होता है। क्या होता है आपका? जाइलम और आपका फ्लोएम होता है, ठीक है, जाइलम और फ्लोएम होता है, ठीक है, के बीच, इन दोनों के बीच में लंबी कोशिकाओं का बना हुआ क्या पाया जाता है आपका? ट्रांसफ्यूजन टिश्यू पाया जाता है। इसका कार्य मुख्य रूप से क्या होता है? वैस्कुलर बंडल से, जो आपके वैस्कुलर बंडल जिसमें आपका जाइलम होता है, ये क्या करता है? वाटर को लाता है। क्या लाता है? ये आपका वाटर का जो है ट्रांसपोर्टेशन करता है। तो क्या करता है इसका मुख्य कार्य? मुख्य रूप से वैस्कुलर बंडल से जल एवं खनिज लवणों को, खनिज लवणों को पत्ती के विभिन्न भागों तक पहुंचाने का कार्य होता है आपका किसका? ट्रांसफ्यूजन टिश्यू का, ठीक है। जो ये कहाँ से लेता है? वैस्कुलर बंडल से, ठीक है। जल और खनिज लवण को ग्रहण करेगा और कहाँ तक पहुंचाएगा इसको? पत्ती के विभिन्न भागों तक पहुंचाएगा, ठीक है। फिफ्थ आपका क्या है? वैस्कुलर बंडल। क्या है आपका फिफ्थ, जो कि आपका लास्ट है, ये संरचना भी आपको देखने को मिलती है वैस्कुलर बंडल। कह रहा है लीफ के मिडरिब भाग में वैस्कुलर बंडल पाया जाता है, यानी कि लीफ के अगर बीच वाले भाग की बात करें तो उसमें आपका वैस्कुलर बंडल पाया जाता है, यानी कि संवहनीय बंडल, जिसको हम जाइलम और फ्लोएम कहते हैं। दो प्रकार के ऊतक इसमें पाए जाते हैं, जिसके चारों ओर बंडल शीथ होती है। क्या होती है? बंडल की एक शीथ होती है या इसका एक खोल होता है। क्या होता है भाई? एक खोल या शीट होती है, ठीक है। वैस्कुलर बंडल कंजॉइंड होता है। कैसा होता है आपका? कंजॉइंड होता है, ठीक है। मीन्स ये आपका एकत्रित होता है। कैसा होता है आपका? कंजॉइंड होता है या आपका एकत्रित होता है, ठीक है। कंजॉइंड या एकत्रित होता है, जिसमें जाइलम पत्ती की ऊपरी सतह की ओर तथा फ्लोएम पत्ती की निचली सतह की ओर होता है, ठीक है। क्या होता है आपका वैस्कुलर बंडल कंजॉइंड होता है या एक त, या मतलब एकत्रित होता है, जिसमें क्या होगा, जो आपका जाइलम है वो पत्ती की ऊपरी की सतह ओर पाया जाएगा। मान लो ये आपकी पत्ती है तो ऊपर क्या पाया जाएगा आपका जाइलम, ठीक है, जाइलम, और नीचे की ओर क्या पाया जाएगा आपका फ्लोएम, ठीक है। तो ऊपर की ओर क्या पाया जाएगा जाइलम, और नीचे की ओर फ्लोएम जो है पाया जाता है, ठीक है। कह रहा है जाइलम एवं फ्लोएम के बीच इनएक्टिव कैम्बियम क्या पाया जाता है आपका, इनएक्टिव कैम्बियम पाया जा सक पाया जाता है, ठीक है, जो कि आपका एक प्रकार का ऊतक है जो ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। इनएक्टिव कैम्बियम, कैम्बियम क्या होता है, एक प्रकार का आपका ऊतक होता है, ठीक है, जो आपका ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है, किसके लिए, ग्रोथ के लिए जो है रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है कि एक पट्टी पाई जाती है, ठीक है, इसी की इनएक्टिव कैम्बियम की एक पट्टी पाई जाती है। जाइलम सेंट्रीपीटल एवं सेंट्रीफ्यूगल में विभेदित रहता है, यानी कि जो आपका जाइलम है, ठीक है, क्या है आपका जाइलम की अगर हम बात करें तो ये कैसा होता है आपका सेंट्रीपीटल होता है, यानी कि केंद्र की ओर होता है। कहाँ होता है आपका केंद्र की ओर एवं सेंट्रीफ्यूगल केंद्र से बाहर की ओर, केंद्र की ओर होगा और क्या होगा, केंद्र से बाहर की ओर होगा, ठीक है, केंद्र की ओर और आपका केंद्र से बाहर की ओर, ठीक है। सेंट्रीपीटल मीन्स केंद्र की ओर, सेंट्रीफ्यूगल मीन्स क्या होता है, बाहर की ओर। तो ये आपका दोनों तरह रह, दोनों तरफ रहता है, ठीक है, सेंटर से बाहर भी रहेगा और केंद्र की ओर भी रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपका साइकस का जो है, साइकस की पत्ती की आकार की, ठीक है, क्या था, साइकस की पत्ती की आकार की या आंतरिक संरचना का वर्णन जो है किया था, या हम कहें कि साइकस की पत्ती की खड़ी काट का स्वच्छ नामांकित चित्र भी इसमें हमने पढ़ा था, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये जो है थर्ड क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.